नमस्कार दोफतों एक बार फिर हमारे यूटूब चैनल में आप लगों का हरदिक स्वागत लेट अफट अप्टेड निकल के आए कि केंद्रे करमचारियों के लिए बहुत बड़ी खुश खबरी है मोधी सरकार केंद्रे करमचारियों का बेसिक नियूंतम वेतन बढ़ा कर करेगी 26,000 रुपे इस दिन होगा एलान तो दोफ्तों परदानमंतरी नरेंदर मोधी सरकार केंद्रे करमचारियों के फिटमेंट फैक सनाप लोगों के पास तरंत बोईसकरे तो करते हैं, वीडियो को श्रट बिना किसी धैरी के दोस्तों अन्दर मोगी सरकार आने वाले दिनों में केंदर सरकार के करमचारी के लिए कुछ और अच्छी खबर ला सकती है केंदर सरकार के करमचारी संग लंबे समय से निन्तम वेतन 18,000 रूपे से बढ़ा कर 26,000 रूपे करने और फिटमेंट फैक्टर को 2.57 गुना से बढ़ा कर 3.68 गुना करने की मांग कर रही है मिडिया रिपोर्ट के मुतावि केंदर करमचारी का फिटमेंट फैक्टर जल्द ही तै किया जा सकता है इसका मतलब है कि सरकारी करमचारी के बेसिक वेतन में बड़ी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है दोस्तों ऐसा माना जारा है कि चुनाओं से पहले इस पर सरकार बढ़ी गोशना करेगी केंदर सरकार fitment factor को बढ़ाती है तो केंदरिय करमचारियों के वेतन अपने आप बढ़ जाएगा fitment factor केंदर सरकार के सभी करमचारियों की basic वेतन तैख करता है फिटमेंट फैक्टर को आखरी बार 2016 में बढ़ाया गया था जिसमें केंद्रे क्रमचारी का नियूनतम बेसिक बेतन 6,000 रुपे से बढ़कर 18,000 रुपे कर दिया गया था fitment factor में सम्भावित बढोतरी से न्यूंतम basic वेतन 26,000 रुपे हो सकता है अभी न्यूंतम basic पे 18,000 रुपे है जो बढ़कर 26,000 रुपे हो जाएगा यानि सरकारी क्रमचारी को basic वेतन यानि में सिद्ध 8,000 रुपे की बढोतरी होगी अगर basic pay 18,000 रुपे से बढ़कर 26,000 रुपे हो जाता है तो मेंगाई बत्ता भी बढ़ जाएगा मेंगाई बत्ता basic वेतन के 31 परतिशत के बराबर है और DA का calculation DA की दर को basic pay से गुना करके निकाला जाता है basic वेतन बढ़ने से अपने आप मेंगाई बत्ता भी बढ़ जाता है तो दोफ तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत